ओम शांति। रुहानी खातिरी में आपका स्वागत है। हमारे ज्ञान का मुख्य सब्जेक्ट है योग। योग जितना शक्तिशाली होगा उतना ही हम कहेंगे आत्मा शक्तिशाली बनी। यदि योग में आत्मा कमज़ोर है मतलब उसके बाकी सब्जेक्ट भी कमज़ोर होंगे। इसलिए हमें योग को मजबूत बनाना है। और योग का अर्थ है याद, लगन की अग्नि, जो बाबा इन दिनों हमें बता रहे हैं कि हमें किस प्रकार से इस अग्नि को बढ़ाना है। तो आज बाबा ने कहा योग माना शांति की शक्ति। यह शांति की शक्ति बहुत सहज स्वयं को और दूसरों को परिवर्तन करती है। इससे व्यक्ति भी बदल जाएंगे तो प्रकृति भी बदल जाएगी। व्यक्तियों को तो मुख का कोर्स करा लेते हो, लेकिन प्रकृति को बदलने के लिए शांति की शक्ति अर्थात योग बल ही चाहिए। बाबा कहते हैं कि व्यक्तियों को तो हम मुख के कोर्स द्वारा भी बदल सकते हैं, उन्हें सात दिन का कोर्स कराते हैं, उसके द्वारा उनमें परिवर्तन हो सकता है, लेकिन प्रकृति को तो कोर्स नहीं कराया जा सकता। उसको तो बदलने का एकमात्र साधन है हमारी मनसा शक्ति। हम मनसा के द्वारा ही प्रकृति को परिवर्तन कर सकते हैं। और मनसा शक्ति कब काम करेगी? जब योग शक्तिशाली होगा। और योग का अर्थ बाबा ने आज बताया है शांति की शक्ति। हमें अपने स्वधर्म में स्थित रहना है और शांति हमारा स्वधर्म है। जितना जितना हम अपने इस धर्म में स्थित होते जाएंगे, हमारी शांति की शक्ति जितना बढ़ती जाएगी, जितना आत्मा को शांति की अनुभूति होती जाएगी, जितना हम परमधाम में स्थित होने का अभ्यास करते जाएंगे, उतना हम प्रकृति को बदलते जाएंगे। और प्रकृति का परिवर्तन ही सबसे बड़ा परिवर्तन होगा, जिससे कलयुग सतयुग में परिवर्तन होगा। तो इसके लिए हमें अपनी शांति की शक्ति को बढ़ाना है। अच्छा, ओम शांति।